और गईज कियाल चाल उम्मीद सब बढ़ियाओंगे तो गईज स्वागत है आप सभी का वाट सर्वाइवल सीरीज के एक और एपिसोड में तो गईज जैसा कि आप सभी जानते हो मैंने इदर अपनी क्रॉफ्स वगेरा गिरो कर रखी थी लेकिन गईज अभी मैंने सब पॉइंट वाले एरियो और गईज इस बिलेज को आपस में मिलाना चाहता हूं उसके लिए गईज मैं इस पानी को इदर से फिल कर रहा हूं तो अभी तो ये कंपलीट फिल नहीं हुआ है क्योंकि मेरे पास डैट खतम हो गई थी और गईज मैं इसको सिर्फ उपर की तीन सही फिल कर रहा हूं वाकी नीचे का गईज इसको यूई रहने दूँगा अभी गईज बात करते हैं इस वाले एपिसोड की तो गईज आपको पता होगा पिछले वाले एपिसोड में हमने एक नैधर फोटरस फाइंड किया था तो आज मैं उसी नैधर फोटरस पर जाने वाला हूं और गईज उस नैधर फोटरस से कुछ जरूरी आइटम्स कलेक्ट करकर लाओंगा जो की गईज हमको एंडर ड्रेगन को मारने में हमारी हेल्प करेंगे उसके लिए कई सबसे पहले तो नैधर फोटरस पर कुछ ऐसे मॉब्स मिलते हैं जिनको गईज हम पास से नहीं मार सकते मतलब की बिलेज वगेरा वो हवा में उड़ती रहती हैं तो गईज उनको मारने के लिए हमको एक पावरफुल बो वनानी पड़ेगी तो गईज सबसे पहले मैं इदर से बो के लिए जितनी भी इंचैंटमेंट्स बुक लगती हैं तो गईज मैं उन सभी को बनाऊंगा लेकिन उसके साथ हम अनिवरेकिंग मिला सकते हैं याने ये मुझको अभी नहीं पता और मैंने बो पर एक पंच टू की भी खरीद ली क्योंकि ये नौक वेक का काम करती है अभी गईज बो के लिए आगे की और बुक्स देखते हैं तो गईज ये फिलेम बन की अनन्त के अनन्त तीर छोड़ सकते हैं और जिस वाली वो पर हम इंफिनीटी की इंचैंटमेंट लगा देते हैं उस वाली वो पर गईज हम मेंडिंग की बुक नहीं लगा सकते हैं वैसे गईज मेंडिंग लग जाती तो बड़ा च्छो तो लेकिन गईज इस वाली वो पर और फोटरस के अंदर हमारे पर मॉप्स कुछ ज़्यादा ही हमला करेंगे जिसके लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ की जड़त पड़ेगी तो गईज मैंने गोल्डन केरिट भी खरीद लिया भी गईज एक बो लेकर सीधा चलते हैं इस बोके उपर इंचाइंटम पर इसको इस दर्चे करते हैं स्टार्ट और सीधा चलते हैं नीचे की तरफ वैसे गईज यह गोल्ड एक्स विफारम बढ़िया यार इसने हमारी सारी इंचैंटमेंट करा दी हमने सारे आर्मा टूल तो बना लिए इसके बाद गईज हमको एक्श्पी की क्या ही जरूत प गईज इसको बाद में लगाऊंगा सबसे पहले इंफिनीटी और गईज फिलेम की बुक को आपस में मिला देता हूं और गईज यह दोनों भी आपस में मिल गईज इन चारो बुक को एक साथ मिला देता हूं तो गईज यह चारो बुक अभी एक साथ हो चुके हैं इन चार को सबसे पहले बोकेप पर लगाता हूं और गैज इनको लगाने के लिए 18 एक्सपी चाहिए तो गैज मैं फटापट से इधर से 18 एक्सपी कलेक्ट करता हूं वस फार हम के चारों तरफ रेकिंग इसके उपर लगा सकते हैं या नहीं तो गैज लगा सकते हैं इसको लगाने के लिए हमको 10 एक्सपी और चाहिए तो गैज मैं फटापट से 10 एक्सपी और कलेक्ट कर लेता हूं और गैज इसकी के साथ अपनी जो यह बो है वो मासकती साली हो जाएगी बढ़ी आए गईज मुझको ना माइनक्राफ्ट का सबसे अच्छा वैपन लगता है बोक्यू की गईज इसमें एक तो इंफिनिटी की इंचाइंटमेंट आ जाती है जिसे हम एक ही तीर से इसको सदा के लिए यूज कर सकते हैं जब तक ये तूटती नहीं है वैसे किरॉस वो है जो इससे ज़्यादा इंचाइंटमेंट हम इसके उपर नहीं लगा सकते और ये पिगलीन पहले फारम से बाहर भागया थे थे लेकिन अभी मैंने इनका रास्ता ही बंद कर दिया भी गईज इनकी अकल ठिकाने आएगी तो गईज सबसे पहले तो मैं एक तीर ले ले लेता हूँ क्य इसी को तो कहते हैं हमी तो या मैं अभी गईज सीधा चलते अपने नेधर फोर्टरस पर और गईज उसके लिए मुझे थोड़ी सी टॉर्च और चाहिए तो गईज मेरे पास कोईला तो है नहीं लेकिन ये कोईला के और हैं तो गईज मैं इनी से टॉर्च बना लूंगा ये कोईले के और कवकाम आएंगे और गईज इनको हम यूज नहीं करेंगे तो ये पड़े-पड़े इदर से हीरे बन जाएंगे इसलिए हम इनको यूज ही कर लेते हैं इनको हीरे नहीं बनने देंगे अभी कैसीधा चलते हैं नेधर फोर्टरस पर और गईज जैसा कि प्रविल्ट के अंदर गए होगे तो गईज नेधर पोर्टल के अंदर एंटर करते ही आपको ठोक देते होंगे इसका सिर्फ एक ही सॉलूसन है कि आप जब भी गोल्ड एक्सी फारम को यूज करके नेधर वल्ड के अंदर जाओ तो गईज आप अपने वल्ड की को पीसफुल मोड पर सेट करकर नेधर वल्ड के अंदर एंटर करो और गईज जब आप नेधर वल्ड के अंदर एंटर कर लो तो गईज आप फिर से अपने वल्ड की डिफिकल्टी को हार्ड पर सेट कर लेना तो गईज नेधर के अंदर आ चुके हैं अभी सिधा चलते है अपने फोर्टरस के उपर और आपको तो पताई होगा फोर्टरस किदर है क्योंकि अगर आपने पहला वाला एपिसोड देखा होगा तो आपको पताई होगा कि हम इदर माइन करने आई थे तभी हमको फोर्टरस मिला था तो गईज फोर्टरस पर जाने से पहले मैं थोड़े बोलता हूँ इनके लफड़े में नई फस्ते सीधा अपने नेदर फोर्टरस के पर चलते हैं क्योंकि अपने पास इतना टाइम नहीं कि मैं इनको भाव देने लगूँ और गैज इनको भाव देने से इनके भाव बढ़ जाएंगे सेमलाइक गल्स इसलिए इनको भाव नहीं देने चाहिए और जितना मुझे याद है नेधर फोर्टरस इधर ही किदर था लेकिन अभी मिलने ही रहा इसको जमीन खा गई या आसमान निगल गया ये और बढ़िया हुआ गई जिस चीज के लिए इतनी तैयारी करके यहाँ पर आये थे वो इधर से भाग गई नहीं गई गई इधर ही है यही रहा सामने ही अपना नेधर फोर्टरस अच्छा हुआ गई यही पर मिल गया वरना गई इसके लापता होने की खवर हमको अखवार में देनी पड़ती है और गई इसको लापता गोशित करना और गई उपर से इसकी डीपी लगा कर हमको फेस्वुक, इंस्टाग्राम और वाटसप बगएरा पर सेयर करनी पड़त और गई उन तीन लोगों को बोलना इसको आगे और तीन लोगों के साथ सेयर करो इस तरीके से हम सब नैदर फोटरस के उपर आ जाएंगे जैसे की मैं आ गया और इतना सन्ना टाकी हो है और गई अपना सुवागत क्या है बिलेजने तो गई इसका सुवागत हम देखेंगे और इदर से तो कोई नीचे गिरने का रास्ता भी है सबसे पहले तो ये जो अगनी देव हम पर भड़क गए हैं इनकी अगनी को सांथ करते हैं चलो गई आगे चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं इस नैदर फोटरस को और गई ये कौन आगे अपनी सवागत में और गई इ इदर से एक बिलेज रोड मिल गई मतलब गई अभी जंग का ऐलान हो चुका है तो गई चलते हैं जंग के लिए प्रस्तान करने और इस जंग में एक तरफ मैं अकेला हूँ और एक तरफ ये नैदर फोटरस के सारे मॉप्स तो गई देखते हैं किसकी जीत होती है तो गई स मुझे को पता चले कि मैं इदर से आया था पता नहीं इन इस ट्रैक्टर के डिजाइनर्स को हर चीज सेम क्यों वनानी होती है इनको थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट वनाते तो गई कितना अच्छा होता चलो गई अभी इस नैदर फोटरस की गलियों में च्छान वीन क क्यान देखते हैं हम को क्या क्या मिलता ह्या और गए इदर तो काफी सारे अगनीदेव पद तरह हूं गई नाफ्तर न मतस्कार करते हैं लेकिन ने चीनों इनमें जान भी जा सकती है मैं तो माउंटेन डियू पीता रहता हूं तो गई रिस्क लेने का मुझे सौक है लेकिन आप ऐसे रिस्क मत लेना यह काफी जान लेवा है इनको गई आप घर पे ट्राइ मत करना और यह लावा इदर आया तो आया कहां से जमीन से निकलाया गईज आसमान से टपका और गईज ये विलेज काफी ज़्यादा फालत वोल रही थी अभी गईज इसको मैं थोड़ा सा सबक सिकाता हूँ इसको तो मैं इतनी बुरी तरीके से मारूंगा कि इसकी लास भी इसके घरवालों को नसीव नहीं होगी और गईज ये बार बार हमारी जला देती है ये वड़ी प्रावलम है ये इतनी वड़ी गाष्ट कहां से आगई इसको तो गईज एक ही तीर में पेल दिया वैसे गईज मुझको लगता है कि इस गाष्ट की और बिलेज की आपस में सेटिंग चल रही है क्योंकि एक तो मुझे आग फैक्ती और एक मुझे बंब फैक्ती रहती है और यहाँ पर मिल चुका है गईज हमको एक बिलेज इसको गईज सबसे पहले टबकाते हैं और गईज ये जादा ही आगे इनको गईज सातों को साथ मारूंगा एक साथ मारूंगा चुन चुन के मारूंगा और इन्होंने चारों तरफ आग फैला दिया लेकिन गईज इनसे डरना नहीं है डटकर मुकावला करना इनको सबक सिकाना है इनको पता भी तो चलना चाहिए इनके मैं इनको इदर ऐसे भी नहीं इन्होंने अभी तक कच्चे फिलेयर देखे हूंगे इसलिए इनको पता नहीं है कि बॉट किस पिरो का नाम है सबसे पहले तो मैं थोड़ी सी अपनी हेल्थ वाड़ा लेता हूं इन्होंने भी मेरी अच्छी खासी अच्छी तैसी कर दी ले कच्ची तरफ फिरस्तान करते हैं इन्होंने मुझसे पंगा ले लिया तो जब इनका पास्ता तो बनाई दुँगा इनको मारना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन ये लंबी लंबी टांगों के हमको एफेक्ट दे देते हैं जिस्से हमारे पीछे टक टक होती रहती और हमा मार दिया तो हमारी मौत का ठपा यहीं पर लग जाएगा और यह सपेद वाला स्केलेटर ने इनके साथ क्या कर रहा है इनका आपस में कोई संबंध या सेटिंग वगएरा चल रही है किया माइनक्राफ्ट वालों को गईज वताना पड़ेगा गेम के अंदर क्या क्या हरकते चल रही है इनको तो गईज मैं दूर से मारूंगा मैंने इस बोको बनाया है इसलिए ताकि इनकी बुद्धी सेंटर में ला सकूँ और गलती से पिगलीन को हिट हो गया भी गईज यह हमको मारने आ रहा है तो गईज इसको तो मारना पड़ेगा वरना एक हीट में काफी ज्यादा डैमेज देता है यह तो मर गया गया जिसका एक और भाही आ गया यार तुमको मारने का मेरा कोई इरादा नहीं था यार कुछ ले दे के आपस में सेटल कर लो चलो गईज भाग तो गया काफी प्यारा पिगलीन था काफी आसानी से मान गया वरना काइज मुझको इसकी सैटलमेंट करनी पड़ती नहीं माना नहीं है फिर से आ गया यह लोग पता नहीं मुझसे इतना क्यू नरसंगार करवा रही हैं और गईज हमको दो बीदर सकेलेटन के इसकल भी मिल फिलाल तो गैज मैं लड़ाई में वैस्त हूं तो गैज ये सामने से आए जा रहे हैं आए जा रहे हैं गैज विलेज भी आ रहे हैं बीदर स्केलेटन भी आ रहे हैं इनको गैज सबको एक चुन-कुन-चुन के मारूंगा साथो को साथ मारूंगा एक साथ मारूंगा और गै तब इदर से बन दे तो गईज इदर से भी वापस चलते हैं इदर तक भी हमने एक्सप्लोर कर लिया वी गईज मुझे वो वाला एरिया फाइंड करना है जिसके अंदर चेस्ट वगेरा मिलती है एक तो यार यार ये लंबी लंबी टांगों के काली खोपडी की हटी बार बा के पास जाना है तो गईज सारे के सारे बदमास लोग हैं एक तो यार ये विलेज वार वार मुझे को जला देती है और गईज जैसे ही मैं ये बो को या स्वार्ड को हाथ में होल करता हूं तो गईज स्क्रीन पर ये बड़ा बड़ा लिखा जाता है कि इसके पर इतनी हो जानी चाहिए और इन बातों ही बातों में मैंने इन विलेज को ठोक दिया और इनसे मुझको विलेज रोड भी मिल रही है ये काफी अच्छी बात है इसके लिए हम सुक्र गुजा रहे हैं लेकिन ये पीछे से बार और गईज ये पीछे से बार मेरे साथ पीछे से बार है फाइट चल लई है फाइट चल लई है और गईज भेंकर वाली लड़ाई बाज रही है और ये टपोरी लोग मेरा कुछ नहीं भी गाड़ पारे बोले तो गईज ये सबके सब एक नमबर के छपरी हैं जिसकी एक डाड़ में गुट लगानी है और गईज इदर से मरे नही वैसे अभी तो मेरे पास सिर्फ डाइमंड के ही आर्मर टूल है जब मैं इन पर भारी बढ़ रहा हूँ अगर गईज मेरे पास गलती से नेधर राइट के आर्मर टूल आ जाते तो गईज मैं इनकी इदर से चटनी बनाते था और गईज इनका चूरन बना कर वेच डालता भी इदर स्केलेटन का बनाता काला वाला चूरन जो खटा खटा सा लगता है और गईज विलेज का बनाता लाल वाला चूरन जो मीठा मीठा सा लगता है इदर गईज उपर जाने का एक रास्ता मिलाए तो गईज उपर देखते हैं कि आमको कुछ मिल पाता है इदर गईज मज़ा आ रहा है गैज इदर से इनको तीर मारता रहूंगा और गैज इनको इदर से टपकाता रहूंगा नहीं गैज इतना भी मज़ा नहीं आ रहा है इदर भी आग भैकरी इदर से चलती है वरना गैज यह और इदर से अभी मैं गिर जाता ऐसी सुचुवेशन में जान हलक्ते में आ जाती है इसलिए जल्दी से किसी सेफ पिलेश पर चलते हैं और ये बार बार पता नहीं गईज वीदर स्केलेटन खां से आ जाते हैं अभी तो गईज इनको मार के गया था वे लेकिन ये फिर से आ गए तो गईज थोड़ा सा मनोरण जिन इनका और कर देता हूं इनकी गईज ये ठुगने के इरादे से इदर आए हैं ये गईज पिटत पानी यहां क्या कर रहे हैं और इसी को तो मैं ढूंड रहा था मौत का कुई इसी के नीचे तो गईज हमको वह मिलती है वह क्या बोलते हैं उसको लाल-लाल से फूल जो होते हैं अभी और यहां गईज यही नेदर वार्ट इन्हीं को तो गईज मैं फाइंट करने आया था कर नहीं से तो हम पोषन वणा सकते हैं और इसके अंदर एक आयरन का आर्मर वी है मतलब होड का आर्मर है इसको भी ले कर चलते हैं और पीछे आएगी और इस विलेज ने एक बीदर स्केलेटन को बाड़ी गार्ड रखा हुआ है लेकिन इसके बाड़ी काड की बाड़ी न कुछ नई चीज मिली है इस मीटिंग टेंपलेट और इसका गई अभी मुझको यूज नहीं पता लेकिन इसको ले चलता हूं क्योंकि यह 1.20 की चीज इतना तो मुझे पता है इसका यूज भी बाद में देख लूँगा वैसे काफी काम की चीज इतना मुझको पता है लेकिन मुझको वो वाला टेंपलेट चाहिए था जिसे हम नैदेराइट के आर्मर बना सकते हैं और वो वाला टेंपलेट वेस्टन पर ही मिलता है सिर्फ चलो उसको भी लियाएंगे हम इदर से कहीं भागे तो जाई नहीं रही अभी गईज इसको थोड़ा सा इदर से एक्सप्ल इदर क्या कर रहे थे अभी गईज मैं समझा कि बीदर स्केलेटन की सिर्फ हड्डिया हड्डिया क्यों होती है बाड़ी क्यों नहीं होती देखो गईज इन पीदर स्केलेटन ने और विलेज ने इदर आपस में कुछ ना कुछ तो गुप्तुगु करी होगी जिसकी जल गई इसलिए इसकी सिर्फ अभी हड्डी हड्डी वची है इन बीदर स्केलेटन के साथ गलत किया विलेज ने और गईज लड़ाई कर रहे हमारे साथ देख रहे होगाई कैसी नाइसाफी चल रहे है इनको तो गईज इदर से मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला खेरे परदेशी साथ किया निवाएंगे अकेले नेधर फोटरस के पर आये थे और गईज अकेले ही जाएंगे चलो इदर से भी गईज रास्ता बंदी है आगे की तरफ एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं हमको क्या क्या आगे अभी और मिलता है वैसे भी गईज इस ने मौल और इसके अंदर क्या है गोडे के लत्ते मतलब गोडे के आर्मर का मी करेंगे फिर भी गॉटा लेते हैं कोई और गैज इधर ये सामने से काली हड़ी के फिर से आगए पता नहीं यार गैज इनको पता नहीं अपनी राड फिकवाने में क्या ही मज़ा आ रहा है वैसे ये कुछ बिगाड तो पाई नहीं रहे है वैसे एक बात अच्छे है कि इनको मारने से हमको एक तो कोईला मिल रहा है और गैज इनको मारने से हमको बोन्स भी मिल रही है मतलब कि एक तीर दो निसाने और गैज तीसरा निसाना तो काफी हैवी वाला है कि इनको मारने से हमको वो इनके खौपडी की वो जो हड़ी हड़ी क्या बोलते हैं इनको इसकल मिल जाते हैं और गईज यही वो चीज थी इस पूरे नेधर फोटरस के पर जिसको मैं फाइंट करना चाहता था क्यों कि इसी के अंदर से हम नेधर वाट ले सकते हैं लेकिन अभी मुझको नेधर वाट चेस्ट के अंदर से मिल गया पहले तो गईज नहीं मिलते था और यह मैंने सत्यानास कर दिया इदर गईज यह लावा फैला दिया और यह सारी नेधर वाट जल गई वैसे मैं ये बोल रहा था कि हमको चेस्ट के अंदर से नेधर वाट मिल गई और गईज नेधर वाट पहले हमको चेस्ट के अंदर से नहीं मिलती थी जितना मुझे पता था लेकिन गईज अभी मिल गई तो हम क्या करें हमार तो फाइद ही है वैसे नेधर फोटरस की चेस्ट मैंने लगवग सारी लूट ही ली है और गैज बिलेज का स्पॉनर भी मिल चुका है और गैज हमको बीदर के स्कल भी मिल चुके है और गैज नेधर वाट भी काफे मिल चुके है और गईज मैं ये कोट का चेरियो के चक्र में नहीं पड़ना चाह रहा इसलिए गईज मैं सोच रहा हूं कि इदर से चलता हूं वैसे आपको एक चीज सच बताऊं तो मैं किदर से आया था और गईज अभी मुझको किदर वापस जाना है मुझको नहीं पता मैं सिर्फ चले जा रहा हूं चले जा रहा हूं और इनको मारे जा रहा हूं और मुझे लगता है कि मैंने विना फालतू में मुसीवत के अंदर पैर रगता है एक तो गईज ये जुन्ड बना कर सारे के सारे लड़ने आ रही है एक तो अगर इनमें दम है तो गईज अके लिय याना भी रंगे हातों बिले संग, बीदर, स्केलेटन मैं न बोलता था गईज इनका अपस में कुछ ना कुछ तो चल रहा है मेरी बात मान लिया करो आप मैंने सारा ग्यान प्राचीन तत्यों से अर्जित किया है अभी गईज मेरी इन्वेंटरी में एक तो फालतू का सामान काफी जादा हो गईज इसको गईज इदर ही फैक देता हूँ इसको अपने साथ ले जाकर क्या फाइदा ये गईज लकडी की मतलब ये जो पत्थर की तलवा रहे हैं और गईज अपनी इन्वेंटरी में अभी तीन बीदर स्केलेटन के इसकल आ चुके हैं इसका मतलब समझ रहे हूँ गईज मतलब अभी हम बीदर बना कर उसको मार कर नैदर श्टार लेकर बीकन भी बना सकते हैं गईज इनको लेने के लिए लोग क्या कुछ नहीं करते वैसे हिसाब से देखा जाए ना गईज इस नैदर फोटरस के उपर मैंने जितने बीदर स्केलेटन को मार आया गईज उसके हिसाब से तो मुझे गईज 10-12,000 बीदर स्केलेटन के इसकल मिलने चाहिए और साथ ही गईज माइनिक्राफ्ट को मुझे सम्मानित भी करना चाहिए गईज आप मेरी ये बात माइनिक्राफ्ट वालों तक पहुचाओ चलो यार सब कुछ अभी इदर से डन हो गए जितनी चीज चाहिए ति उमीद से ज़्यादा ही मिल गई मुझे को इतनी चीज चाहिए भी नहीं थी लेकिन गईज इदर अभी मैं जाने का रास्ता भूल चुका हूं मुझको पता ही नहीं है मैं किदर से आया था और मुझे को किदर जाना है इदर ही गईज चल कर देखता हूं क्या मिलता है और गईज ये तो वो दूसरा वाला नेधर बॉट का रूम है लेकिन गईज इदर भी प्रॉलम है कि इसके कौने में भी इन लोगों ने लावा लगा रखा है लेकिन गईज इस वार मैं गलती नहीं करूंगा नेधर बॉट को जलने नहीं दूँगा सबसे पहले तो मेरे बिलोक्स खतम हो गए है मैं थोड़े से बिलोक्स लेता हूँ अभी गैज मुझे को क्या करना है कि मैं लावा को छेड़ता है नहीं हूँ ये फोर्चुन 3 से इस नेधर बॉट को दूर दूर से ही कलेक्ट कर लेता हूँ वैसे नेधर बॉट अभी काफी चोटे हैं वरना एक नेधर बॉट को तोड़ने से हमको 6-7 नेधर बॉट मिल जाते हैं और गैज मैंने फिर से यह वाली गल्ती कर देश लावा को फैला दिया गैज मैं भी थोड़ा सा बेवकूफी हूँ अभी गैज मैं यह वाली गल्ती दूसरी साइड नहीं करूँगा उदर गैज बड़े प्यार से सबसे पहले तो गैज दूसरी वाली साइड मैं बिलॉक लगा कर लावा कोई खतम करूँगा क्वी गई एक विलोक पर लावा है तो एक विलोक लगाने से लावा खतम हो जाएगा ठीक है गया लावा अभी गई आराम से इन नेधर बॉट को कलेक्ट करते हैं भी कोई प्रावलम नहीं है और गई मैं एक चीज तो भूली गया था कि नेधर बॉट को तो मैं ले जाओंगा लेकिन इनको गिरो कैसे करूँगा उसके लिए गई मुझको सोल सेंड भी तो चाहिए तो गई फटा पट से इदर जितनी भी सोल सेंड मिलते हैं उसको कलेक्ट करते हैं वाकि सोल सेंड तो इदर इदर भी आसानी से मिली जाएगी अभी गई अपना जो काम है बिल्कुल डन हो चुका है इसके बाद गई हमको इदर कुछ भी नहीं चाहिए तो गई सीधा चलते हैं अपने ओबर वर्ल्ड आने की अपने घर की तरफ और यह जो मैं सामने देख रहा हूं कि मुझे इदर एक और बिलेज का स्पॉनर है लेकिन इदर कितने सारे एकनी देव हैं सबसे पहले तो इन सभी एकनी देव को मुझे को प्यार से नमन करना पड़ेगा तो यह हमारी प्यार महबत की वाते चलती हुई और अभी गई यह वाला बिलेज स्पॉनर दूसरा वाला और इसका भी दर से करें सरा कुषिंस हुआप करने के काम आई का तो ठीक है है अभी गई इसके कौई नोट करने के लिए इदर से हेक स्क्रीन सोट मार लेता हुर में इस लट लटकर भी ठक्क्र खुर झारा है расс寂म को की सारे ए질िए मिलगई ना मेरा इन से कुछ लेना देना ना इनकम उसे कुछ लेना देना इनको भी गईज उड़ते तीर लेने का सवक है मैंने अपनी बोर अगदी वरना गईज इनको उड़ते तीर दे देता एक तो यह बिलेज की बच्ची वार वार अपनी जला देती और इसने हमको किदर फैक द पहले एक थोड़ी सी लंबी सास लेता हूं और अपनी हेल्थ वा डालेता हूं मैं सोच रहा था गईज नेधर फोर्टरस के उपड़ से गिर गया कहीं लावा पूल में ना गिर जाओं क्योंकि आपको तो जानते हैं इदर नीचे लावा ही लावा होता है ऐसा होता तो इटिम्स कलेक्ट कियें अभी गईज मुझे को कुछ नहीं करना इदर से नेधर फोर्टरस जाए वाड में मुझे जाना है सिर्फ ओवर वर्ल्ड में अपने बेस पर एक तो यार मुझे अपने नेधर पोर्टल के कोडिनेट याद रखने चाहिए थे अभी गईज मुझे इक रास्त मिल गया इदर से तो हम आये थे अभी गईज हमको कुछ नहीं करना सीधा अपने ओवर वर्ल्ड में जाना है किसे से ना कुछ लेना देना किसे से ना कुछ पंगा धंगा तो गैज अभी आ चुका हूँ मैं अपने ओवर वर्ल्ड में अपने वेज के पास अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि नैदर पोर्टरस के अंदर से हमको कितना माल मिला है सबसे पहले तो गैज आप देखो हमको चार बीदर स्केलेटन के इसकल मिल चुके हैं और एक डाइमन्ड यह काफी रेर चीज है और गैज साथ में इस मितिंग टेंपलेट भी मिला है जिसका भी यूज तो मुझको नहीं पता लेकिन गैज मैं इसका यूज पता कर लूँगा और गैज साथ में 40 बिलेज रॉड मिल गई यह काफी अच्छी बात है और गैज नैदर वाट मी मिल गई जिनको मैं भी गिरो कर दूँगा कुल मिला कर बोला जाए तो गैज काफी अच्छी लूट है इन में से मुझको सबसे जरूरी चीज चाहिए थी बिलेजर रॉड क्योंकि गैज मुझको इन बिलेजर्स को जॉंबी बिलेजर में कनवर्ट करकर इनको गैज फिर से बिलेजर बनाना है जिनसे इनका ट्रेड स परस्ता हो जाए और स्ट्रॉंग होल्ड को भी फाइंड करना है तो आगे यह सब करेंगे